हेलो।
हाँ तब हम लोग 2 November को गिरजे के बाद हम लोग कब्रिस्तान चले आए थे, लेकिन ये जो दृश्य है वो जो शुरू दिन से हम लोग आ रहे हैं साफ़ सफ़ाई के लिए उस समय से है। तो आप लोग पूरे बने रहिएगा और देखिएगा साफ़ सफ़ाई से लेकर के कब्र की आशीष तक की कहानी इसमें, इस ब्लॉग में जुड़ी हुई है। तो देखिए हस्बैंड जो है वो पूरे तरीके से तैयार हो गए हैं साफ़ सफ़ाई के लिए। हम लोग पहले दूसरों को देते थे सफ़ाई के लिए, लेकिन जिस साल हम लोग दिए हुए थे उस साल हम लोगों को उनके कामों से संतुष्टि नहीं हुई। तब से हमने सोच लिए कि भाई साफ़ सफ़ाई अपने से करना चाहिए। और जब आए हम लोग तो कुछ आवाज़ सुनाई पड़ रहा था, तो देखिए आगे कि कौन लोग हैं, ठीक है ना। गेट पर से जो आवाज़ सुनाई पड़ रहा था इन्हीं लोगों का था। तो इनका एक ग्रुप है, कब्र की खुदाई करनी हो या फिर यहाँ के कब्रों की सीमेंटेड करनी हो, मरम्मत करनी हो, तो इनका ग्रुप ही करता है। तो इन्हीं की आवाज़ जो है हमें सुनाई पड़ रही थी।
कल चार को लड़का आया और भाग गया झाड़े देख के, स्कूटर से आया था।
चार को लड़का, अच्छा उन लोग भी सफ़ाई के ख्याल से आया होगा।
हाँ, कुदाल उदाल लेके आया यहाँ का।
ये तो बहुत अथी कांटा है रे बाबा।
ये खड़ा हुआ, फ़ोन लगाया किसको, ना होता दादा ना होता हूँ, भाग गया बेटा सब।
छाता लेकर के नहीं आए थे तो गर्मी से या धूप से बचने का एक अथक प्रयास कर रहे हैं। और पीछे जितनी भी झाड़ियाँ दिखाई पड़ रही हैं उसमें से अपना जो एरिया है कब्रिस्तान का उसमें साफ सफाई करनी है, ठीक है ना। गुड आफ्टरनून, हो गया आफ्टरनून।
Good afternoon.
चलिए फिर बने रहिए। हाँ बोलिए।
और हम लोग यहाँ पे हमारी माँ का कब्र है, उसको साफ़ सफ़ाई करने के लिए आए हैं।
हम्म हम्म
बहुत ज़्यादा झाड़ी है है ना, तो कुछ बहुत
वो दिखलाएँगे, आप लोग बने रहिएगा।
कुछ।
ये कब्र है, लगभग इसकी जितनी सफाई होना था वो हो चुका है। अब इसको एक दो दिन मतलब कि सूखने के लिए हम लोग छोड़ देंगे। Hello, good morning.
Hello good morning.
आ, तो इस ब्लॉग को कंटिन्यू करते हुए ये कहना है कि जो कब्रिस्तान वाला दिखलाए थे कब्र वगैरह साफ सफाई की, तो आज हम लोग फिर से जा रहे हैं बहुत सारे सामान लेके। और जिस दिन मैं और हस्बैंड गए हुए थे उस दिन के बाद से एक दिन बाप बेटा, फिर कल एक दिन हस्बैंड जा कर के कुछ काम करके आए हैं, है ना?
हाँ जी।
हाँ और अभी कुछ काम बाकी है तो आज हम लोग जा रहे हैं, फिर चलिए वहीं जा कर के मिलते हैं कि वहाँ क्या क्या काम करते हैं। क्या? और आज जो है हमने कब्र की चिकनाई कर दिए हैं, देखिए आप लोग खुद से। इतना सुंदर सा हो गया, अभी अभी अच्छा लग रहा है देखने में। और आज काम का तीसरा दिन है, वो पक्का वाला जिसे धो रहे हैं, मामा ससुर का बेटा का है, मामा ससुर लोग यहाँ से जा चुके हैं। सास के बगल में है तो उसे हम ही लोग करते हैं। और जिस तरीके से कि पिछली बार वो पिछले दिन में आप लोग देखे हैं कि सास वाला कितना अच्छा लग रहा था, लेकिन उसमें कुछ कुछ दरार आ गए हैं, पर उसी में सफ़ेद कर देंगे और एक दिन आकर के और करना होगा तो सारा चीज़ अच्छी तरीके से हो जाएंगे। और इस बार हम लोग सास वाला भी पक्का करवा देंगे, क्योंकि संभव नहीं है, बहुत छुट्टी लेना पड़ता है और ड्यूटी से मतलब कि समय निकाल निकाल के काम करना भी थोड़ा सा मुश्किल होता है, है ना। और ये अपना काम कर रहे हैं और मैं इनके सपोर्ट में बैठी हुई हूँ, कभी इनको छाता से छाया कर रही हूँ, कभी मैं खुद ही बच रही हूँ, है ना। आज काम के चौथे दिन है और 1 नवंबर है। आज हर हाल में काम फाइनल हो जाना है ताकि कल कब्र पर्व मना सके। और हम मुझे आज बहुत सारे सब्सक्राइबर मिल गए हैं। सिमरन,
अनीता।
सिमरन हम नेहा नेहा।
नहीं है उसका लेना है। फिर से ये वीडियो कट।
नेहा, अनीता,
नेहा।
अनीता।
सिमरन, एंजल, आ, नेहा के पापा, नेहा की मम्मी, तो सब इकट्ठे एक बार हाय बोल दीजिए।
सिमरन। एंजल।
हेलो।
हाँ हाँ
हेलो। आप लोग भी सब देखिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक और कमेंट कर दीजिएगा।
हाँ, कमेंट कर, हाँ
और शेयर करिएगा।
शेयर कीजिएगा।
शेयर करना नहीं भूलिएगा और सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलिएगा, है कि नहीं?
हाँ।
हाँ। अब दिखलाते हैं इन लोगों का काम। देखिए तो इस तरीके से सारे हम लोग मिल करके पूरे परिवार कहना चाहिए, छोटा छोटा हर छोटी छोटी कामों को करने की कोशिश करते हैं। और निरीक्षण के लिए पापा जी खड़े हैं, इधर में मम्मी जी खड़ी हैं, है ना। हाँ, ऐसे ही साथ साथ में और क्या ना एंजल।
बनाने आई थी। हो गया किसका कौन है?
किस बोलते रहो कि क्या बोलेंगे क्या बोलेंगे।
सिमरन की छोटी बहन।
हाँ और क्या? हाँ
क्या बोलेंगे अभी हम तो?
इसको तो आप पहले भी देखे हैं, फिर और कुछ कहना है?
ठीक है। नहीं और कुछ नहीं।
कुछ नहीं कहना, कुछ कह दो।
कुछ कहना है वही है, लाइक शेयर सब्सक्राइब। जो पहले तो हम बोल, बोल के गए ही थे, बस बोर हो जाओगे आप लोग सब।
बोल चुके हाँ, बार बार बोलेंगे तो बो, बोल। <laughs> ठीक है, चलो।
हाँ इसी के लिए।
और आज फाइनल हो गया है, ड्यूटी से हस्बैंड तीन बजे आए थे और हम भी उसके बाद हम लोग गए हैं। तो देखिए अंधेरा भी हो गया, बगल वालों का भी हुआ नहीं था तो हम लोग साथ में ही थे। उसके बाद हम लोग चले गए क्योंकि उनको छोड़ के नहीं आ सकते थे ना। उसके बाद हम लोग चले गए फूल लेने के लिए, क्योंकि फिर घर आने के बाद फिर जाना संभव नहीं था, इसलिए हम लोग फूल वगैरह लेते हुए जितना भी काम था उसे निपटते हुए घर वापस। Hello, good morning.
hello, दोपहरी दौला,
और आप लोग सब कैसे हैं बतलाइएगा ज़रूर। उम्मीद करते हैं कि आप लोग सब
अच्छे ही होंगे। और आज कब्र पर्व है तभी हम लोग गिरजा जा रहे हैं, मिसा होगा उसके फिर वहाँ से सीधे कब्रिस्तान। हाँ, दिखाने की कोशिश करेंगे जो जो होने होगा उसको
हम्म दिखलाने की कोशिश नहीं, पूरे ब्लॉग में आप लोग बने रहिएगा। और इसलिए कि कब्र को मतलब तैयार करने में कितना वक्त लगा और कितने दिनों में तैयार किए, है ना, उसकी लिपाई, हाँ दिखलाने की कोशिश करेंगे।
किन किन परिस्थितियों से हम लोग गुजरे वो सबको सब दिखाने की कोशिश करेंगे।
तो जो हमारे क्रिश्चियन भाई बहन हैं उन लोग तो सबको ही जानते हैं इन परिस्थितियों को, लेकिन जो नहीं जानते हैं उनके लिए विशेष ये संदेश है। आप लोग हाँ सारे लोग देखिएगा, जो भी देखिएगा पूरे देखिएगा, तो मुझे लगता है शायद आप लोगों को अच्छा लगेगा।
देखिएगा जरूर,
और अभी हम लोग चर्च जाने के लिए निकल रहे हैं, तो यदि आप लोगों को पसंद आता है हमारा ब्लॉग, इसके पहले जितने भी लोग आप लोग देखते हैं उन सबको तहे दिल से thank you कहते हैं। और आप लोगों को पसंद आता है तो आप लोग
लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिए।
लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और जो हमारे नए फ्रेंड्स हैं वे सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। आप लोग जरूर से देखिएगा, क्योंकि इस बार की परिस्थितियां जो थी हमारा कब्रिस्तान की सफाई करने की, वो बहुत अनोखा है ना, कठिनाइयों से भरा हुआ था। चलिए फिर बने रहिए, अब चर्च के बाद कब्रिस्तान की ओर ही मिलते हैं।
को अनंत काल तक चैन दे। उनको हे प्रभु तेरे संग अनंत आशा मिले।
इसका शरीर और
चर्च से निकल चुके हैं और कब्रिस्तान की ओर अब जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ पहले जल की आशीष होगी। अगर दिखला पाएंगे तो ठीक है, और नहीं तो फिर तो और क्या बोले, है ना। और सारे लोग कब्र को जितने लोग अभी पहुंच पाएंगे, आज दिन भर खुली रहेगी, जिसको जैसी फुर्सत हो वो जा करके अपने जो प्रियजन है उनको श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। और हम लोग तो अभी ही चले जा रहे हैं सुबह ही, तो फिर मिलते हैं कब्रिस्तान पर।
क्या कचरा?
अरे, ये तो इतना बहुत साफ हुआ, जो था सो तो हम ही लोग जानते हैं, ठीक है ना। तो दुबला पतला हो गया।
रुको, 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 मत बोलो पहले तुम। तुम इतना अच्छी हो गई जी।
इतना था, आपसे ज्यादा हो गया था।
तो बोल रहे हैं कि
कब आना हुआ दीपू? और जिस तरीके से कि मैं बोली थी कि जल की आशीष होगी, तो जल की आशीष के लिए तैयारी की जा रही है। और फादर अब जल की आशीष देंगे, आप लोग बने रहिएगा और देखिएगा। फादर प्रेयर करेंगे, जल को आशीषित करेंगे।
अपने मृत सभी विश्वासी माता पिता भाई बहन सबों के नाम पर इस कब्र के सामने एकत्रित हैं। निश्चित रूप वचन प्रदान किया है, वही आप सबके साथ हो। जल की इस आशीष से हम जीवन जल, ख्रीस्त और बपतिस्मा संस्कार की याद करते हैं, जिसमें जल और पवित्र आत्मा द्वारा हमने नवजन्म लिया है। इसलिए जितनी बार हम हम पर यह जल छिड़का जाता है और जितनी बार हम गिरजाघर में प्रवेश करते अथवा घर में रहते समय इसे लेकर क्रूस का चिन्ह बनाते हैं, हम
किए हैं भाभी, देखते हैं।
हाँ।
देखते हैं।
अरे, कोई तो शुरुआत करना चाहिए ना।
हाय।
हाँ।
ऐसे करेंगे।
हाँ, आप तो कीजिएगा।
हाँ, जरूर करेंगे। शाम को आज अपलोड कीजिएगा ना?
आज नहीं करेंगे।
कल, अभी और
ये दीपावली के बाद करेंगे। हाँ। जय यीशु, जय यीशु। हाँ, आप लोग का भी डाल देंगे हम।
और जिस प्रकार की आप लोगों ने पहले देखा कि फादर जो है वो जल की आशीष कर रहे हैं और अब मैं अपनी मतलब सास की जो कब्र है वहाँ जा रही हूँ और ये वही कब्रिस्तान है जो कि सबसे शुरू में मैं दिखलाई थी, पूरा जंगल था, है ना। तो इस तरीके से पूरे अच्छी तरह से अभी साफ हो गए हैं। जय यीशु सबको, जय यीशु। फादर के द्वारा जल की आशीष कर दी गई है और देखिए सारे कब्र में आशीष पानी छिड़का जा रहा है, उसे आशीषित किया जा रहा है। और ये जो है वो आम के पत्ते हैं, क्योंकि चाहे समाज जो भी हो, हर समाज में हर धर्म में आम के पत्तों को शुद्ध और पवित्र माना गया है हर कार्य के लिए। तो आम के पत्तों के द्वारा जल का छिड़काव हो रहा है और इसके साथ ही सारे लोग अपने अपने जो परिजन है, प्रियजन हैं, जो हमें सदा सदा के लिए छोड़ के प्रभु में विलीन हो गए हैं, तो अब उनकी कब्र में आ, कैंडल जलाएंगे और आ, प्रार्थना करेंगे। क्योंकि इसके बाद तो और कभी-कभी ही आना होता है जब उनकी जो स्मृति दे रहता है, है ना, तो उसी दिन ही फिर आते हैं। और इस दिन सामूहिक रूप से सारे लोग कब्रिस्तान में पहुंचते हैं और अपने प्रियजनों को याद करते हैं। जिस तरीके की हमारे आ, हर धर्म में अपने जो प्रियजन होते हैं उनको अलग-अलग तरीकों से याद किया जाता है, उनको सम्मान दिया जाता है। है आप काम करिए।
गाड़ी नहीं दिया ना तुम अपना वाला। अरे बड़का ट्रक जो रखा घर में।
हाँ, अरे रुको ना, रहे हैं अच्छा से। अभी ये वाला तो आएगा, थोड़ा लेट से आएगा। हाँ देखिए सभी कब्रों में फूल, कैंडल ये सब डाला हुआ। देखिए ये बाबा भी आए हुए हैं और उजाला होने के कारण मोमबत्ती जलता हुआ नहीं दिखाई पड़ रहा है।
जय जीसु।
अरे माला हनी इतना।
हम आपको उस दिन पूछने वाले थे, आजकल नहीं नजर आ रहा, मम्मी सबसे पहले देखी थी।
हाँ।
हाँ, फिर दिखाई थी। फिर उसके बाद, अरे आजकल नहीं आ रहा है क्या कोई नया?
जामोरिन सज उनचोनिन्नु ने कन हुमाम्बोन। सब सपोर्ट कीजिए आप लोग, पार्टी तो एकदम बनता है।
सपोर्ट पूरा सपोर्ट में है कि ऐसा मत सोचिए।
अभी प- हम नहीं बना रहे थे, फादर बोल रहे हैं, अरे आज आप नहीं बना रहे हैं, हम लोग बना रहे हैं फादर। आशीष तो किए फादर। जय यीशु। और आप लोग सब कहेंगे कि झाड़ी तो है, लेकिन क्या किया जाए, घेराबंदी हो जाने के कारण इस बार इतना अति झाड़ी हो गया था कि लोग भी मतलब क्या बोले, चकित हो गए थे कि इसकी सफाई किया जाए तो कैसे किया जाए। आप लोग खुद ही शुरू में देखें कि कितनी झाड़ी है, और सिर्फ अपने ही मतलब कि अपने परिचितों के कब्र में ही लोग मोमबत्ती और फूल नहीं चढ़ाते हैं, अपने अगल बगल जान पहचान वालों के कब्र में भी मोमबत्ती फूल ये सब चढ़ाते हैं और उनकी आत्मा की शांति के लिए पिता परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं ताकि उनकी आत्मा को शांति मिले। हम लोग तो यही जानते हैं कि मृत्यु के बाद हर इंसान पिता परमेश्वर के पास स्वर्ग में जाते हैं, है ना। और उनकी शांति के लिए, उनकी आत्माओं की शांति के लिए हर धर्म में अपने अपने तरीके से पूजा याचना की जाती है। और आप लोग कहिएगा कि गिरजा मतलब कि जो गिरजा हुआ वो चर्च में ही हुआ, क्योंकि जब से कोरोना हुआ है तब से ये क्या बोले गिरजा में ही मतलब कि मिस्सा पूजा हो रहा है। और पहले तो कब्रिस्तान में ही मिस्सा पूजा होते थे, उस समय बहुत ही अच्छा लगता था क्योंकि शाम के समय में होते थे और जैसे जैसे शाम होते थे तो उसमें जो है मोमबत्ती का जो ये है मोमबत्ती जो जलता था वो बहुत ही अच्छा लगता था। अभी तो दिन के उजाले हैं, सारे लोग मोमबत्ती तो जलाए हैं, लेकिन उसका जो लौ है वो नहीं आ रहा है, है ना। लेकिन फिर से एक बार आना, चर्च आना, फिर से एक बार कब्रिस्तान आना, ये संभव नहीं हो सकता था, इसलिए एक ही साथ सारा काम हम लोग कर लिए। और जिस तरीके से कि आप लोग देख रहे हैं, अब हम लोग जाने के लिए निकल पड़े हैं और उसी समय हस्बैंड के एक परिचित मिल जाते हैं।
और कुछ कब्र जो है आप लोगों को दिखाई पड़ रहा है जिसमें कि फूल वगैरह नहीं लगे हैं, कैंडल नहीं लगे हैं। तो आज दिन भर कब्रिस्तान खुले रहेंगे और जिसको जिस तरीके का फुर्सत हो, बहुत लोग ड्यूटी भी गए होंगे तो ड्यूटी से आने के बाद, वापस आने के बाद वे लोग कब्रिस्तान आएंगे। तो इसलिए बहुत सा खाली अभी दिखाई पड़ रहा है।
नहीं तो मेरा तो पोस्टिंग वहाँ पे है, घर वाले तो सब लोग हम लोग रांची में, हम वीकेंड वीकेंड में आते हैं।
इस, और यहाँ क्या रह रहा है?
और तुम घर छोड़ दिया यहाँ पे?
आ?
सात आठ
सात आठ महीना हो गया।
क्वार्टर खाली करने का नोटिस आ गया था, एक्सटेंड नहीं हो पा रहा था।
मार्च में ही छोड़ दिए तो।
नहीं नहीं, क्यों? तालाब के पास क्या?
बड़ा अच्छा तुम्हारा लुक लग रहा है, समझा ना?
राजेश एंड
हम नहीं जान रहे हैं किनका जमीन है, पर वहीं पे हम लोग।
नहीं नहीं, फ्लैट फ्लैट ले लिए?
नहीं नहीं, उसमें हम लोग रेंट में है अभी।
अच्छा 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 अच्छा।
और निकलते निकलते मुझे एक बार नए सब्सक्राइबर मिल गए है ना, तो इन्होंने कहा कि हमारा भी मतलब कि कैप्चर कर लीजिए। तो मैं बोली कि ठीक है, अपने प्रियजनों के कब्र के पास आप लोग रहिए, क्योंकि मुझे तो उतनी जानकारी नहीं है। तो ये लोग वही फिर से फूल और कैंडल जला रहे हैं। तो मैं बोली कि ठीक है, आप लोगों का मैं यूट्यूब में डाल दूँगी। इस तरह से आज का ये दिन जो है हम सबका गुजरा। पूरे दिन तो नहीं, एक घंटा दो घंटा अपने ज़रूरत के हिसाब, ज़रूरत नहीं, प्रार्थना जब तक करते हैं तब तक वहाँ रहते हैं। जाते जाते मैं ये जानना चाहूँगी कि हमारे क्रिश्चियन भाई बहन तो इसे कब्र पर्व के बारे जानते हैं, और जो नए लोग हैं इसे यदि देखते हैं तो उन्हें कैसा लगा, तो आप लोग कमेंट करके बतलाइएगा ज़रूर। और पटाखा वगैरह फूट रहा है, वॉइस ओवर कर रही हूँ तो ठीक है ना। और ये लास्ट हो गया है ना। हाँ, और इसके साथ ही अपना ब्लॉग का अंत करते हैं। और आप लोगों को यदि पसंद आता है तो आप लोग सब
लाइक, शेयर और कमेंट
कर दीजिएगा, और जो नए फ्रेंड्स हैं वे सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
तब तक के लिए फिर मिलेंगे,
फिर मिलेंगे, तब तक बाय बाय।